तो अब हर्याने की चोरियां भी चोरों से कम नहीं वह इतने फाक रखते होंगे इस बात से की बात अगर हर्याना की हो तो खेल के इंडस्ट्री में या फिर उसकी जगत में अगर हम बात करें तो हर्याना का नाम सबसे पहले हैं तो फिर वो चाहेे इशिया गेम्स क्यू नहीं चाहूँगा मिस्टर गोड़ वालिया जी को और हमारे पेनलिस् स्ट जbes ब्यल्कुल और इसके साथ में मम्ता खरभ जी को भी बुलाना चाहूँगी जो फिलहाल डियस्पी भी है इंटेन होकी टीम की एक्स कैप्टन रह चुके हैं और अरजुन अवाडी भी है जोड़दार तालियों से हमारे खास महमानों का स्वागत कीजिए मिस्ट मम्तार खरब को मैं बलाना चाहूंगा फॉर्मर कैप्टन वुमन होकी टीम मिस्ट सुनील दवास कोच वुमन कबड़ी टीम इनका भी जोड़दार तालियों से स्वागत कीजिए मिस्टर जगदीश बॉक्सिंग कोच उनको भी हम स्टेज पर बलाना चाहेंगे तो यह हमारे खास महमान है और बहुत ही खास मुद्दे पर चर्चा होने वाली है जोड़दा तालियों से स्वागत इन सभी का करिये और बै अब गॉरफ से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो इस सेशन को आगे बढ़ना है थैंक्स बिल्कुल बाद धन्यवाद गगन और शिरीन माइक लेजी प्लीज तो जैसे गगन ने बाद की शिरीने की पिछले दस साल से लगातार इंडिया न्यूज हर्याना दशकों की पहली पसंद बना हुआ है और खास तोर पे आज जो शौरे सम्मान रखा गया है और आज एक मंच सजा है उसके लिए जहां पे खेलों के उपर हम बादचीत करेंगे और स्पोर्ट्स परसन हमारे बीच में है और कॉप भी है शौरे सम्मान उनको भी देना है क्योंकि सबके इंट्रेडिक्शन हुआ पर कहते कि जब नेक काम करते हैं तो भगवान का नाम लेते हैं हमारे बीच साक्षाद भगवान ही विराजमान है तो उनी से शुरुआत कर लेंगे भगवान जी आपके राज में कैसा चल रहा है हर्याना स्सक्षाद गैएं तो प्राइब कोई भी तो तो विकी appelle का उनी स्था अराजमान ईड़ को में रहा है वहल है कि यह हर्याना हमारा बिचे तो यह पर इससे हटкі में कुछ जाना चाएंगा आप से उसके बाद हम के बीच चानें जो एक बात सामने आ रही है कि आज कल आपकी नजरें जो हैं हर्याना के घरों की वाशिंग मशीन पे लगी हुई है उसके पीछे के सचाई क्या है यह भी सब जानना चाहते हैं जैसे कि आज कल तल रहा है कि यूथ सारा ड्रग्स के पीछ बाग रहा है तो मेरा यह मानना है कि जब से हमारी माताएं बेहनों ने वोशिंग मशीन यूज करना स्टार्ट किया है तब से वो बच्चे जो नशा कर रहे हुए उनको टाइम पे नहीं संबाला जा रहा है कि जब पिए नहीं आपने पर लुटा आप पनी बच्छों के तो उनके बच्चों के कुछ ना कुछ ना कुछ जो बच्चे जो बिगड़ गया है तो उनको रोक दिया कर देते बट अब क्या हो गया है कि वह बंडल बना के वोशिंग मशीन वे फ्र एक देते थे ते और फिर तो मैं लो कि आपकी नजर वहां पर पूरी होगी? मेरी वोशिन वोशिन पर भी और खासकर मैं यूथ को जो भी बच्चा मुझे गल्ब सलता हो और दिखाई देता है मैं अभी CIA टौहना में काम कर रहा हूं तो मैं उसको ड्रग्स के पिछे पड़ा रहता हूं और मैंने अभी तीन महीने के अंदर सो से ज़्यादा जो ड्रग्स बेशते हैं उनको जेल बेजा है और मैं ट्राइ करता हूँ कि हमारा जो यूथ है वो ड्रग्स फरी हो और ड्रग्स फरी होगा तबी हमारा हिंदुस्तान में नाम रोशन होगा और जादा से जादा मेडल ले बाएं बहुत अच्छी बात आपने की की ड्रग्स से दूर रखना नौजवानों को गमता खराब जी भी हमारे पास हैं ममता जी आप भी पुलिस में हैं जो जैभवान जी ने कहा ये विशा काफी महत्तपूर्ण ये भी है क्योंकि अगर हमने यूथ को आगे लेके जाना है तो ड्रग्स से दूर अखना पड़ेगा तो ये चैलेंज है तो अब हर्याना में भी ये चैलेंज है आपके सामने को स्पोर्ट के लिहास से अगर देखें तो बहुत बड़ा चैलेंज है क्योंकि ड्रग्स से स्पोर्ट नहीं वैसे भी एक आम आदमी को खराब कर रहा है और हमारे यूथ में शम्ता है हम सब में शम्ता है कि हम बहुत अच्छा कर सकते हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक इस वज़े से हम लोग पिछे रह जाएं तो जैसे जय भगवान ने भी कहा है पुलिस भी महनत कर रही है इस काम के लिए और सरकार भी लगातार लगी हुई है कि ड्रग्स को खदम किया जाए पर क्योंकि आपको एक गोल्डन गर्ल का भी टैटल दिया जाता है तो ये गोल दाने के उमीद है और काफी इंप्रूमेंट है पहले से स्पोर्ट में अब तक प्रभी जब हमने देखा कि चक्त दे इंडिया मुवी देखी जोश भर जाता है तो आपको भी वेसी देखा जाता है कि जब आप आपने स्पोर किया वो गोल्डन तो ऐसा मुकाम वापिस क्य है पुरुष बहुत अच्छा कर रहे हैं जो कोलिफाइब किया है और उसके साथ-साथ मेडल भी ले रही है और आप जो अजरु आप सनी वहाँजियों मोध्या है आप किस तरह देखते हैं कि ये जो गोल्ड है ये जो गोल्ड मैडल है तो इनकी भरमार किस तरह हो सकती है हर्याणा में तो वैसे अक्सर होती रहती और कैसे हो सकती है देखो मैं सबसे पहले तो आपकी इस पहल का बहुत बदाई देती हूँ कि आप लोगोंने इसको उठाया है मुद्दा बहुत अच्छा है और दूसरी ये कि हरियाना आज सिर्ष पे है, हम चाहे Commonwealth Games हो, एशियाड हो, चाहे Olympic हो, चाहे Paralympic हो, चाहे खेलो इंडिया हो, हम नमबर वन पे हैं, थे और रहेंगे, क्योंकि ये हरियाना की जो मिट्टी है, एन्वार्मेंट है, मैंने पिछले दिनों एक इसी टॉपिक को खेलो में माहरादेश हरियाना करके, ट्रिब्युन में एक लेक लिखा था, लहरे करके 29th अपरेल को आया था, उसमें मैंने पूरे हरियाना का sports का analysis कि आ था, कि हरियाना में sports है, तो वो कैसे है, क्यों आगे बढ़ रहा है, हरियान में मिट्टी, हरियान में culture, और हरियान वो हमारा अतिवादी एक्स्ट्रिमिस्ट की तरफ जो बच्चा होगा वो मैडल हमेशा जीतता है कभी हार ना मानने की ताकत है वो हर्यानवी प्लेयर रखता है और अभी देश में मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि अभी भी जब कोई भी बड़ा इवेंट होता है तो पूर हर्याना आगे बढ़ता जाएगा दो चीजे मैं इन में बेसिकली मानती हूं एक हर्यान में डियन ने तो है शारी एक सोस्टव भी है और दूसरा जो हर्याना में स्पोर्ट का कल्चर है उसमें कुछ तो हमारा ग्रामिन एरिया है वो कल्चर बहुत अच्छा जो है स्पोर् स्पोर्ट्स अकेडमी शुरू की हैं पूरे देश में हमारी 600 एक स्पोर्ट्स अठाट्य इनिए की सेवंटी एट एक कैडमी है टोटल इटिया में और हमारे अकेले हर्याना में अभी 600 नर्शरी शुरू की गई है तो वह नर्शरी आने वाले समय में बहुत अच्छा तो कहींने कहीं एक जोब औरियंटेट स्पोर्ट को कर दिया जाता है तो खिलाडे निश्चिंद हो जाता है कि हां मुझे आप बस खेलना है और अपने देश को अपने प्रदेश को मैटल देना है तो आपकी इस तरह देखते हैं कि क्या कमी अभी है वो जो बच्चे आपके पास आते हैं सीखने के लिए क्या उनकी चाहत वैसी होती है या जैसे मैडम ने जिक्र किया कि माबा पहले सोचते हैं कि कल को जॉब मिलेगी की नहीं मिलेगी तब ही अपने बच्चे को लगाएं वो जजबे की इन्होंने बात की तो कौन सी चीज़ ऐसी है जो अभी भी मिसिंग है जिसको आगे लाने की जरूरत है हरियाना खेलों में सीर्षपर है इसमें कोई दोराय नहीं है लेकिन मैं जैसे मैडम डवास ने बताया कई बातें आपने पूछी है कम्यों की बात है तो मेरा जान कम्यों की तरफ ही रहेगा पहला जैसा कि बताया कि हरियाना में स्वोर्स कल्टर है हमारी माटी म ने खेल है दम है मैं इस बात से ات्वाक रखता हूं लेकिन सरकार की जो नीथिया हैं सरकार ने बार बार नई सरकार आती है वो अपनी नई नीथी की अडव्OULDटाइजमेंट करती है वर्तमान सरकार से महहें संटूस नहीं हूं कोई सरकारी पतिमीदी हो या आपके माधम से मैं पूछना चाहता हूँ कि सरकार ने आने के बाद कितने खिलाडियों को नोकरी दी मेरी अपनी जो जानकारी है इस सरकार ने किसी की खिलाडी को कोई नोकरी नहीं दी जाए गुरूप C की है, D की है या कोई भी नोकरी हो अभी मुझे तकलीफ हुई, मैंने देखा कि वे जितनी भी एडियोटाइजमेंट हुई हैं चाहिए पुलिस की नोकरी की बात है, इंस्पेक्टर की पॉस्ट निकली हैं, डियेश्वी की पॉस्ट निकली है हद तो तब होगी जब भी ये 18,000 पॉस्ट निकली हैं, कहीं खिलाडी का, खेल का, नोकरी का, रिजरुवेशन का कोई जिकर नहीं है पॉलसी है हमारे पास, इसलिए सरकार ने पॉलसी बनाई थी पहला तो बात है नोकरी का, वर्तमान सरकार नोकरी देने के मामले में विफल रही है, खिलाडियों को और मैं आपके माध्यम से गुजारिश करता हूँ, कि सरकार के बास जो समय है, वो जो हमारे खिलाडी, जो डिजरुव करते हैं, जिनोंने देश का गौरो बढ़ाया हैं अंतरा सिस्थर पे, उनको तुरंत परभाव से नोकरी दे दूसरी जो बात है, वो मैं उठाना चाहता हूँ, कि जो सरकार की जो पोलसी है, पिछली सरकार ने खेल नीती बनाई थी, जड़ दी जी, मैं फोड़ा इंटर्वीन करना चाहूँगा, आपने का है, कि उनको नोकरी दें, सरकार देखें, कि वो एड़टाइज करते हैं, ग अगे जो मैं बात कहना चाह रहा हूँ, कि जो हमारी आवार्ड की पोलसी है, खेल पुरुषकार की पोलसी है, उसमें भी अभी काफी विवाद रहा है, पहले सरकार ने कहा कि वो हर्याना से खेले, और सीनियर ग्रूप में ही मिलेगा आवार्ड, जुनियर को यूद को नही पाजाते हैं, और उसका पहला सर्थ ये है, पहमाना ये है, कि नोकरी जो लगा होगा, वो अपने डिपार्डमेंट को रिपर्डेंट करेगा, और हर्याना सरकार की पोलसी में ये एक पॉइंट डाल दिया गया है, कि वो हर्याना को रिपर्डेंट करेगा, जो नोकरी लग कि सरकार उस अवारण को तूरंट जारी करें और खिलाडियों का मनोबल तोड़ने की वजाए मनोबल बढ़ाए जो जगदीज जी ने रखा तो कि यह ग्राउंड रियालिटी वह दिकर कर रहे थे पर आप कह रहे थे कि इस पॉलिसी का काफी फाइदा हुआ मैं जय बगवान कर देखो जोब देने में थोड़ा सा डिले है क्योंकि खिलाडी जब खेल के आता है तो इमिजियेट उसको अगर केरियर जिस इस इस पॉलिसी बनाई है उसको एजीक्यूशन में मुझे कहीने कहीन कुछ थोड़ी सी कमी नजर आ रहे है डिले है और सर आपको मैं यह जरू लेकिन जो नर्शरीज है उनका मेरे संग्यान में है कि एक साल तक का तो उनका बज़ेट अलोट हो चुका है तो नर्शरीज का बज़ेट आ जाएगा तो खिलाडियों को मिलता रहेगा और कोचिज को भी हां जो कोचिज लगाए गए हैं वो यूपी स्टेट में ऐसे ही कोचिज लगाए उनको 30,000 सेलरी दी जाती है हरियाना में एक एनेस क्वालिफाइड कोच है उसको अगर 15,000 सेलरी पर हम रखते हैं तो उसके लिए कम है क्योंकि कोई भी कोच की जो ट्रेनिंग होती है वो बहुत हार्ड होती है और पूरे देश से मुश्किल से एक खेल से 15 है तो उनको एक कैरियर बड़ा मुश्किल से टफ कैरियर मिलता है और फिर उसको हम केवल 15,000 में अगर कॉंट्रेक्ट साइन करते हैं तो वो उसके लिए बहुत कम है यह जिकते हैं यह जिकते हैं यह जिकते हैं आप किस तरह देखती हैं को कि खुद आप प्लेयर है और से उसको समय रहते हैं उसको जो समान मिलना है जो सुविद्राएं मिली है वो मिल जानी चाहिए क्योंकि जो उसका चाम रहता है जो मैडल का चाम है उसके लाड़ी के पास वो कहीं ना कहीं फीका पड़ता रहता है तो समय पर यह सारी सुविद्राएं मिल जानी चाहिए मेरे दादा जी ने नाम रखा था कि लोग जो आज पापी दुनिया हो जाएगी तरह नाम लेके पाप दो लेगी तो नहीं ऐसा मुझा करूं मुझा लगता है कि जब स्पोर्ट्समैन गेम्स में जा रहे हैं उससे परले उनको बुश्ट रख किया जाए उनको जैसे आप मेडिया का प्यार मिल रहे हैं इडिया नूसर याना का पहले भी अमने प्रोग्राम टेंड के असा प्यार बिलता है तो तो जब लाइटिंग का आदा गंटा हु ट्रेन हमने बढ़ा दी तो मुझे लगता है कि आप लोगा जिजना प्यार मिलता रहे हैं आप स्पोर्ट्समेन को आप स्टार बनाते रहेंगे तो मैडल हमारे आटोमेटिकली जादा बढ़ते रहे हैं मैं को याद एक वर मैने आप से बात की थी अपाद तो चाहिए आपको याद होगा पैसा चाहिए मंकि हर प्लेयर को चाहिए हम इतनी महिनत करते हैं तो बिन पैसे के तो गुजारा है नहीं बिलकुल सर हमारे कोच जगडीज जी हमें तियार किया है मेरे सुवे सिंग बैनेवाल कोच थे उसके बाद मैं सब्स पास के लिए मैडल जीत पहाएं. अगर हमारे पास जैसे अब पेसा आरा है तो आप खुद किलाजी जो है, अपने पास, खुद पैसे जा के बूंबे जा के अपना टीटमेंट कर वा रहे हैं, जारी कर रहे हैं और सुपलीमेंट लेकर आ रहे हैं, तो पैसा होना स्पोर्ट के अं क्रिकेट के साथ, तब लगता है कि बाकी स्पोर्ट कहीं न कहीं थोड़े फीके हैं, ये बड़ी कंट्रास्ट है, एक रियलिटी जब उसके साथ तुलना होती है, तो लगता है कि ये क्यों, ये आपके मन में भी आता होगा है। बिल्कुल है, मैं भी इस reality में विश्वास करता हूँ और मैं जो आपतुलना कर रहे हैं इसमें सबसे बड़ा रोल आप नाराज नहे हो तो मैं बता है, मीडिया का है दुनिया के किसी भी कोने में कोई भी कोई बॉल फैंकी जाती है कोई किर्केट खेलता है जहे का पूरा बायोड़ा पूरा मीडिया में आप किसी भी print मीडिया में या electronic मीडिया में पढ़ सकते हैं दूसरे खिलाड़ी Asian level पे या world level पे भी पधक जीखते हैं उनकी यह तो खवर लगती नहीं है लगती हे तÑ किसी कोने में छोटी जी उसको कोई पड़ नहीं पाता है तो मैं इस पूरा जो यह जो पापॉलर्टी है आज जो किर्केट है हमारे पूरे देश में जो कोने कोने में कहीं जगह नहीं मिलती तो मैंने सथ पे भी खेलते देखे हैं आंगन में भी खेलते हैं गली में भी खेलते हैं रोड़ पे भी खेलते हैं, इसका सारा सरह सताई तो यही है, आपने रियल्टी की बात की है, इसका सरह मैं मीडिया को देता हूँ, और मीडिया की भी कोई अपनी मजबूरी होती होगी, उसको अपने तैनल सलाने के लिए। कारवाई भी देखते हैं, किसी ने सेंसुरी बना दी, तो कारवाई रोग के स्पीकर उसको बधाई देता है, प्राइम मिनिस्ट्री उसको बधाई देता है, तब कई बार हमें थोड़ी सी तीस होती है, कास की हम भी किर्केट से जुड़े होते, दूसरे खेलों की जो अंदे देखते हैं, तो हो देखते हैं, तो किते हैं कि हर्याना में देसी घी जो है, माई घर से खिला के बिस्ती हृती हैю, साथ में थे देती हैं, वह भी आरहा है और खिलाया जारा है पूरा? पहले जी तना तो नहीं खिलाया जा रहा लेकिन दूसरे प्रदेशों से जो दूसरे जो स्टेट हैं उन से हम तुलना करते हैं तो फिर भी हम अपने आपको हरियाना को काफी आगे पाते हैं और सबसे बड़ी जो बात मैं एक परिवर्तन जो समाज में देख रहा हूँ अभी हमारा बेटियों के लिए है बेटियों के परती हमारे समाज की जो खास करके हरियाना में सोच बदली है हर रोज पेरेंट्स अपने बेटियों को ले के खेल मैदान में आते हैं और उन्होंने इसको साबित भी किया है और उन्होंने बलाली वहने फोगाट वहने हो इन्होंने देख़ो अभी गोल लेके पूरा एक नई मिशाल कायम की है और ये एक बहुत मील का पत्थर साबित होगा हमारी बेटियों को आगे बढ़ने के लिए और चाह साक्सी मले को उन्होंने ओलम्पिक में पदक जीत के एक नई रा दिखाई है तो हरियाना में हमारे समाज की सोच है वो बेटियों के परती बदली है जिसके लिए हम पूरा सरकार को समाज को और मेडिया को बदाई देते हैं और बेटियों का आवान करते हैं कि वो खेलों में आगे बढ़ें और दुनिया में अपना नाम कमाएं बहुत अची बात है सोच बदली है और बदल भी रही है दो बेटियों यहां पर भी बैठी है मंच के ओपर और वो इसे का एक्जाम्पल भी है मुमत जी किस तरह देखते हैं यह बड़ा अच्छा पॉइंट इनो ने जैसे उठाया कि बेटियों के बरती जो सोच है जो नजरिया है वो बदल रहा है और वो एक अच्छा एक्जाम्पल सेट कर रहा है बिल्कुल सोच बदली है मानसिकता बदली है बेटियों के तरही और हर फील्ड में बेटी आगे जा रही है सिस्पोर्ट की बाद नहीं वो सिफ इस लिए कि उनके जो परिवार है वो उनको पुष कर रहे हैं उनको जो सुविधाय है वो देने की पूरी कोशिश कर रहे हैं और हर फील्ड में उनको आगे बढ़ाने के लिए सायोग कर रहे हैं बिल्कुल मानसिकता बदली हो और थोड़ा बदलेगा तो मेरे क्याल से बेटियां और आगे बढ़ सकती हैं और अब इक किसी भी लिवल पर जाके किसी भी फिल्ड में बेटियां ऊपर होंगी बेटो के पधी वो पड़ाही में हैं खेल में आप देख रहे हैं बेटियां बढ़ रहे हैं लगातार कि आज लड़कियां जो मैडल टेली में तो दोनों का वजन है वो मैडल का इक्वल होता है से वो बेटा जीते चाहे बेटी जीते तो हम हर लड़की या लड़का वो मैडल टेली में एक्वल भागिदार होता है सेकेंड तिंग हमारे जो सबसे ज़्यादा कल्चरल ग्रामिन एरिया का बदला है ग्रामिन एरिया में पहले लड़कियों को इवन ट्रैक्शूट भी नहीं पहने दिया जाता था और आज वो लड़कियां मैं मेरे गाउं का एक्जामपल देते हूं मेरे गाउं में कभी हम ट खेल अकेडमी चलती है कबड़े कि जो हर्याना गॉर्मेंट के हल्प से तो उस में अभी पिशले दिने टूर्णामेंट हुआ तो उनकी सब की माई गुंगट निकाल के बैठी है टूर्णामेंट देख रही हैं लेकिन उनकी बेटियां उनी के सामने शोर्स में खेल रही ह और आज हमारी बेटियों तो जिंडे काड़ दिये हैं जिंडे काड़ दिये हैं मंदा सुप्तर तो वो बाद में प्रहनेंगी आज उनकी अपने गले में गोल्ड बेडल डालिये हैं मंता जी आज क्योंकि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा दिया था सरकार तो इसको देखते हुए विमन सेफटी बहुत बड़ा एक मुद्दा है क्योंकि आप कुछ सर्विंग कॉप हैं किस तरह देखती हैं कि चैलेंजिस आ रही हैं सामने अभी भी तो किस तर सरकार का नजरिया किस तरह है कि मलोग कि इसमें कोई लापरवाई बरदाश नहीं होगी बहुत क्लियर कट है सरकार का जो एजन्डा है वह अभी आपने पीछे देखा होगा हमारे प्रोग्राम में आरे एफ जो डैपिड एक्शन पोर्स महिलाओं की अलग से तयार की है सरक प्रोशन में है तो उसके पास जल से जल पुलिस कहन सकेगी तो इन लगातार अच्छा परयास है सरकार का और जो भी जो भी क्राइम अगेंस विमें के केसिस पैंडिंग है या केसिस हो रहे है उनका भी एक टाइम पीरेड सेट कर दिया है सरकार ने कि जितने भी रेप केसि जुद्धाने प्रड़ी 26 पुलिस प्रड़ी को अधीकारी उन्सक्राइब कि उनकों जल से जल निपटाएं और ताकि समय रहते विक्टिम को जश्टिस मिल सके। जैसे कि पुलिस बहुत ही महनत कर रही है और जाकि कोमुनिकेशन बढ़नाने के लिए मैलाओं की और बढ़ती की गई हैं अठेना पुलिस के अंदर और जैसा कि हमारे सीम साहब ने काफी मोहिम तो लाई हैं जैसे कि पुलिस को वीक में एक रेस्ट पर ले नहीं था तो अब प्रेस्ट मिल गया है ताकि तोड़ा रिलिव मिले और काम कर पाए पुलिस और सेलरी भी हमारी ज्यादा बढ़ाई गई है और जो कि हमें इतना अटेश किया रहा है नेट के साथ कि जैसे भी क्राइम होता है मुसी टाइम पोंचते हैं और हमें स्पेशल बोला गया है कि ज सारी चिजे पब्लिक के अंदर बैठ के रूबरू हमारी डिसकस कर रहे हैं तो क्राइम कों करने को इसकी जारी बहुत अची बाता है यह सवाल इसलिए एहम बन जाता है क्योंकि अगर बचियां सेफ रहेंगी तभी तो वो खेलों के तरफ अकरशित होगी अपने घर से नि लगाया जोबस मिलने लगें तो लोगों ने अपनी बेटियों को फिल्ड में बेजना स्टार्ट कर दिया है अधर्वाइस जब हमारी बेटी होती है तो हम चाहते हैं कि वो गुंगट ना करें बट हमारे जो बहु आई वो हमारे गुंगट करें तो एक मैं मैं मेंटलीटी गहरा हों कि इंसानों को उच्छा सोचना चाहिए और बेटी और बहु को सबको बराबर सोचना चाहिए